देखो ऐसा है कि बिहार दरोगा बारह सीटों पे जो वैकेंसी है, इसका जो है आपको नोटिफिकेशन मिल चुका होगा कि इसका फिजिकल का जो है डेट क्लियर कर दिया गया है। जून के सेकेंड वीक में इसका फिजिकल होगा और उनतीस पाँच से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे। लेकिन ये तो जो है काफी फास्ट वैकेंसी थी, मतलब कि एग्जाम दोनों इसका बहुत फास्ट हुआ, सब कुछ फास्ट हुआ, इसमें कोई दिक्कत प्रॉब्लम नहीं आई। खैर हल्ला गुल्ली हुआ था, इसका भी पेपर आउट हो गया, ये हो गया, लेकिन कुछ हुआ नहीं, पुख्ता सबूत नहीं मिला, जिसकी वजह से ये चलती रही वैकेंसी। लेकिन मेन मुद्दा फंसता है इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे कांस्टेबल की वैकेंसी, इसका क्या होगा? क्योंकि कहीं ना कहीं देख रहे हो जून, मतलब इलेक्शन के एकदम खत्म होते होते जून के सेकेंड वीक में जो है आपको ये सारा चीज देखने को मिल रहा है कि हाँ एकदम इसका फिजिकल करवा दिया जाए, और फिजिकल होने के बाद कुछ बचा ही नहीं। फिजिकल के 10 से 15 दिन के अंदर में तुम्हारी रिजल्ट आ जाती है और उसके बाद से योग्यदान वगैरह वाला प्रोसेस चलने लगता है। तो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए कायदे से तो अगस्त तक ये वैकेंसी खत्म। लेकिन Bihar Police कांस्टेबल का क्या भैया, क्या होगा, इसका एग्जाम कब तक होगा? तो थोड़ी सी इस पे हम लोग विचार करते हैं। देखिए आपको समझना होगा, क्योंकि ना आप कुछ कर सकते हो ना मैं कुछ कर सकता हूँ, लेकिन आपका जो काम है वो तो आप कर सकते हो ना जी, वो तो आप कर ही सकते हो। देखो ये एक एक्सपेक्टेशन है, इस पे कंफर्मेशन नहीं है लेकिन एक्सपेक्टेशन है और बहुत स्ट्रांग है और पॉसिबिलिटी होने की 99% संभावना है। अब देखो जून में दरोगा जो वैकेंसी चल रही है रनिंग में, तो जून में इसका जो है तुम्हारा समझ लो कि प्रोसेस स्टार्ट हो जा रहा है और अगस्त तक जहां हमें उम्मीद है अगस्त तक इसका काम भी खत्म हो जाएगा। अभी मद्य निषेध जो वैकेंसी थी उसका भी देख रहे होगे, मद्य निषेध कुछ सीटों में वैकेंसी थी, उसका भी जो है फाइनल रिजल्ट देकर योगदान वगैरह कराया जा रहा है। तो बिहार समझ लो कि सीएसबीसी हो चाहे बीपीपीएससी हो चाहे बीपीएससी हो, कोई भी हो भैया अपना काम बहुत तगड़ा कर रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं अब समझ लो कि जो कांस्टेबल की वैकेंसी है ये कहीं ना कहीं एसआईटी के पास चली गई है, जिसकी वजह से इसका कोई क्लियरेंस नहीं मिल रहा। लेकिन जून तक जब दरोगा का सब कुछ हो जाएगा, अगस्त तक इसकी ज्वाइनिंग होने की पॉसिबिलिटी है, तो आपका एग्जाम का बात करें इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे, तो भैया समझ लो कि जुलाई के आसपास पूरी पॉसिबिलिटी बन रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसका जो है ना सब कुछ लगभग क्लियर हो गया है। लगभग डेढ़ सौ से एक सौ साठ एफ I R हुए हैं और लगभग दो सौ ढाई सौ के आसपास लोग पकड़े गए हैं। इसमें अभी भी इन्वेस्टिगेशन जारी है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि अभी जो है IT जो है अभी सीएसबीसी को सौंप दिया है, लेकिन कहीं ना कहीं ये कमेटी जब बनी थी तो इसमें तीन लोगों को नियुक्त किया गया था और कहीं ना कहीं ये मामला क्लियर होता हुआ नजर आ रहा है। मतलब जो भी इसका ओरिजिनल सरगना है कहीं ना कहीं वहां तक एसआईटी पहुंच चुकी है। तो अभी रुका है तो इलेक्शन से के वजह से रुका है, क्योंकि एग्जाम में कहीं ना कहीं काफी ज्यादा 18 लाख 20 लाख लड़के जो है एग्जाम में शरीक हो गए, तो कहीं ना कहीं भीड़ होगा। और ऐसे भी एसएससी भी देख रहे हो, पहले तो अरेंज किया कि चलो मैं एग्जाम कराऊंगा इलेक्शन में, लेकिन फिर एक नोटिफिकेशन निकाल के सारा एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया। पूरी पूरी संभावना है कि जुलाई में भैया इसका एग्जाम होगा।
अब तुम मानो या न मानो, जुलाई में इसका एग्जाम होगा। तो अब देख लो आपको अपनी तैयारी करनी होगी। देखो मैं इस चीज को बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आप आपके साथ सहमत हूं, कंफर्म कर रहा हूं कि एक बार एग्जाम जब कैंसिल हो जाता है तो भैया थोड़ा सा आदमी का मनोबल वीक हो जाता है, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाता है। लेकिन क्या करोगे, ऐसे ही चल रहा है। किसी भी स्टेट का एग्जाम उठा लो, सब जगह ऐसे ही चल रहा है, हर जगह का यही हाल है। तो कहीं ना कहीं आपको उस तरह से ढालना भी होगा, नहीं तो आप पीछे हो जाओगे। अगर मान लेते हैं इसी के गम में बैठे हुए हो या फिर कहीं ना कहीं आपके दिमाग में चल रहा है कि फिर इस बार पेपर कैंसिल होगा, फिर कोई सब व्यर्थ हो जाएगा, तो फिर मामला गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, आप अपना काम करिए, पढ़ाई करिए, पढ़ाई कभी व्यर्थ नहीं जाता है। तो जो भी Bihar Police के लिए स्पेशली सीरियस है वो बिल्कुल Bihar Police की तैयारी में लग जाए। अब जुलाई देख लो, ज़्यादा समय नहीं है, एक से डेढ़ मंथ, दो मंथ, बस इतना ही है। अब दो मंथ में आपका अगर पहले तैयारी था तो रिवाइज करने में ही भैया दो मंथ लग जाएगा। और ऐसे भी गेहूं कटने का दिन चल रहा है तो इसमें दस बीस दिन एक महीना आपका गेहूं कटना दवाना में समय निकल जाता है, जाहिर सी बात है कि नहीं। तो इसलिए जो है आप तैयारी करिए। लगन वगैरह का भी, शादी ब्याह का भी समय चल रहा है, तो शादी ब्याह में भी आपका समय व्यर्थ होगा। तो पढ़ाई आप लोग जारी कर दीजिए, रिक्वेस्ट है आप लोगों से, नौकरी चाहिए भैया, पढ़ाई आप लोग जारी कर दीजिए। और ये सब दुविधाएं आती रहेगी, जरूरी नहीं है कि अभी आप बेरोजगार हो तो ऐसे देखने को मिले, नौकरी में भी आओगे ना तो ऐसे दुविधाएं आती रहेगी तुम्हारी जिंदगी में। तो सबसे जो है लड़ने की आपके अंदर क्षमता रहनी चाहिए। आप काम करिए, अपना तैयारी करिए बिल्कुल। और देखिए तैयारी आपका व्यर्थ नहीं जाएगा, इसलिए नहीं जाएगा क्योंकि जुलाई के आसपास न्यू वैकेंसी भी देखने को मिलेगी। अब जो स्पेशल ब्रांच की वैकेंसी है वो आएगी, दरोगा, ड्राइवर, सिपाही की वैकेंसी तो अभी संभावना कम बनी है, जब तक ये क्लियर नहीं होगा सिपाही की वैकेंसी नहीं आएगी। लेकिन ड्राइवर, जेल वार्डन, वन रक्षक, एसआई, स्पेशल ब्रांच, ये सारी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी भैया। ठीक है, तो आपकी पढ़ाई जो है व्यर्थ नहीं जाएगी। रिक्वेस्ट है आप लोगों से, तैयारी में लग जाइए बस। Hindi, English, reasoning, math, reasoning में आजकल एक दो पूछ ले रहा है, करंट अफेयर, जीएस, सब कुछ पढ़ना है। तो सिलेबस तो आपको पता ही होगा, बस पढ़ाई करिए, रोज एक प्रैक्टिस सेट लगाइए और बाकायदे जो भी आपका वीक सेक्शन है उस पर काम करिए।